Good morning everyone, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज है 3 February 2021 और आज से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करने वाले हैं, साथ ही जानेंगे उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज के Current Affairs में जितने भी क्वेश्चंस आपको बताए जाएंगे सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए, तो आप वीडियो को एंड तक देखें, बीच में ना छोड़ें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में किसने केंद्रीय बजट की जानकारी आसान और त्वरित पहुंच प्रदान करने के लिए केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो यह किसने किया है? वित्त मंत्री सीतारमन ने किया है। केंद्रीय बजट जो है वह कब पेश किया गया? तो यह बजट पेश किया गया है 1 फरवरी को। हर वर्ष 1 फरवरी को केंद्रीय बजट पेश किया जाता है। और यह बजट कौन पेश करता है? तो आप सब जानते ही हैं, हमारे वित्त मंत्री पेश करते हैं। तो इस बार हमारी वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन है। उन्होंने तीसरी बार यह बजट पेश किया है। कितनी बार किया है? तो तीसरी बार। बजट से रिलेटेड बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। वह वीडियो सिर्फ बजट से रिलेटेड ही होंगी। तो चलिए देखते हैं आज के क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं। तो यहाँ देखिए, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने हाल ही में केंद्रीय बजट की जानकारी आसान और त्वरित पहुंच प्रदान करने के लिए केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। क्या लॉन्च किया उन्होंने? केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। क्यों लॉन्च किया है? क्योंकि इस बार का जो बजट है वह पेपरलेस बजट है। इस ऐप के माध्यम से भारत के सभी संसद सदस्यों और आम जनता को बजट से संबंधित पूरी जानकारी ले सकेंगी। यह ऐप गूगल ऐप स्टोर पर उपलब्ध है, आप वहां से केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश की सरकार ने भारत के एसजेवीएन को छह सौ उनासी मेगावाट की लोअर अरुण हाइड्रो परियोजना का निर्माण करने का ठेका दिया है? तो देखिए, यह दिया गया है नेपाल सरकार के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया है? नेपाल सरकार के द्वारा। एसजेवीएन क्या है? एसजेवीएन सतलुज जल विद्युत निगम है। क्या है? सतलुज जल विद्युत निगम, ध्यान रखिएगा आप। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो देखिए, एसजेवीएन की स्थापना की गई थी 1988 में। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए। नेपाल सरकार ने हाल ही में भारत के सतलुज जल विद्युत निगम एसजेवीएन को छह सौ उनासी मेगावाट की लोअर अरुण हाइड्रो परियोजना का निर्माण करने का ठेका दिया है। किसका दिया है? अरुण हाइड्रो परियोजना का निर्माण करने का ठेका।
प्रस्तावित हाइड्रो प्रोजेक्ट में छह सौ उनासी मेगावाट बिजली की अनुमानित क्षमता है। यह प्रांत एक के भोजपुर और संखुवासभा जिलों में स्थित होगा। कहाँ स्थित होगा? भोजपुर और संखुवासभा जिला में स्थित होगा। चलिए नेपाल के बारे में जान लेते हैं। तो नेपाल की राजधानी कहाँ है? नेपाल की राजधानी है काठमांडू। नेपाल की राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी। कौन है? विद्या देवी भंडारी, यह है नेपाल की राष्ट्रपति। और नेपाल के प्रधानमंत्री कौन हैं? तो देखिए नेपाल के प्रधानमंत्री हैं खड़ग प्रसाद शर्मा ओली। कौन है? खड़ग प्रसाद शर्मा ओली। यह भी आप सबको ध्यान रहना चाहिए। अब देखिए अरुण जो है वह नेपाल में एक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने वर्ष 2020 को रिकॉर्ड पर सबसे खराब वर्ष घोषित किया है? तो देखिए किसने किया है? यह किया है संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन ने। क्या किया है? तो 2020 को सबसे खराब वर्ष घोषित किया है। क्यों किया है भाई? क्योंकि कोविड महामारी की वजह से पूरा दुनिया जो थी वह क्या थी? परेशान। तो कोविड नाइन्टीन की वजह से इस 2020 को क्या किया गया है? सबसे खराब वर्ष घोषित किया गया है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन UNWTO ने 2020 को रिकॉर्ड पर सबसे खराब वर्ष घोषित किया। इस वर्ष कोविड नाइन्टीन के प्रकोप को रोकने के लिए लागू अंतर्राष्ट्रीय यात्रा प्रतिबंधों के कारण वैश्विक पर्यटन को बहुत नुकसान पहुंचा है। रिपोर्ट के मुताबिक कोविड नाइन्टीन संकट ने लगभग 100 से 120 मिलियन प्रत्यक्ष पर्यटन नौकरियों को खतरे में डाला है। कितने मिलियन? तो 100 से 120 मिलियन। चलिए अब हम UNWTO के बारे में जान लेते हैं। तो UNWTO का गठन कब हुआ? तो देखिए UNWTO का गठन जो है वह 1 नवंबर 1975 में हुआ। कब हुआ? 1 नवंबर 1975 में हुआ। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो देखिए इसका मुख्यालय है मद्रिद। कहाँ है? मद्रिद। और मद्रिद कहाँ है? तो स्पेन में है। ठीक है, आपको याद रहेगा ना, UNWTO का मुख्यालय मद्रिद स्पेन में है। चलिए अब यह देख लीजिए कि UNWTO के हेड कौन हैं। तो देखिए UNWTO के हेड हैं जुराब पोलोलिकाश्विली। कौन है? जुराब पोलोलिकाश्विली, यह हैं UNWTO के हेड।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत के केंद्रीय बजट 2021-22 के मुताबिक कितने वर्ष से अधिक आयु वाले लोगों को अब आईटीआर नहीं भरना होगा? तो कितने वर्ष के लोगों को आईटीआर नहीं भरना होगा? तो देखिए 75 वर्ष के लोगों को आईटीआर नहीं भरना होगा। भारत के केंद्रीय बजट 2021-22 के मुताबिक सीनियर सिटीजन के लिए स्पेशल ऐलान में 75 वर्ष से अधिक आयु वाले लोगों को अब आईटीआर नहीं भरना होगा। भारत सरकार के केंद्रीय बजट 2021-22 के लिए इस साल संसद का बजट सत्र 29 जनवरी से शुरू हो जाएगा। कब से होगा शुरू? 29 जनवरी से शुरू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इस बजट में भारत में किस स्थान पर यूनिवर्सिटी बनाने की घोषणा की है? तो देखिए निर्मला सीतारमन ने लद्दाख की राजधानी लेह में, कहा? लद्दाख की राजधानी लेह में यूनिवर्सिटी बनाने की घोषणा की है। लद्दाख के उपराज्यपाल हैं राधा कृष्ण माथुर। कौन है? राधा कृष्ण माथुर हैं। पहले लद्दाख जो था वह जम्मू कश्मीर का ही एक हिस्सा था, लेकिन 31 अक्टूबर 2019 को इसे अलग कर दिया गया और अब लद्दाख जो है वह अलग केंद्र शासित प्रदेश है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इस बजट में भारत में लद्दाख के लेह क्षेत्र में केंद्रीय यूनिवर्सिटी बनाने की घोषणा की है, जिससे लद्दाख में रहने वाले सभी छात्रों को आसानी से उच्च शिक्षा प्राप्त हो सके। इससे पहले लद्दाख क्योंकि भारत के जम्मू कश्मीर का हिस्सा था, इसीलिए वहां अपनी विशेष यूनिवर्सिटी नहीं थी। क्यों नहीं थी यह तो आपको पता चल गया, क्योंकि इससे पहले लद्दाख जो था वह जम्मू कश्मीर का ही हिस्सा था, लेकिन 31 अक्टूबर 2019 को क्या किया गया, इसे अलग कर दिया गया। किससे? तो जम्मू कश्मीर से, और यह एक अलग केंद्र शासित राज्य बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इनमें से किस लेफ्टिनेंट जनरल ने हाल ही में सेना उप प्रमुख का कार्यभार संभाला है? तो देखिए लेफ्टिनेंट जनरल चंडी प्रसाद मोहंती, इन्होंने कार्यभार संभाला है किसका? सेना के उप प्रमुख का। और यह किस सेना के उप प्रमुख हैं? तो देखिए ये हैं थल सेना के, भारतीय थल सेना के उप प्रमुख बनाए गए हैं लेफ्टिनेंट जनरल चंडी प्रसाद मोहंती। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। तो यहाँ देखिए लेफ्टिनेंट जनरल चंडी प्रसाद मोहंती ने हाल ही में सेना उप प्रमुख का कार्यभार संभाला है। उन्होंने 4 दशक के लिए करियर में कमांड स्टाफ और इंस्ट्रक्शनल नियुक्तियों की मेजबानी की है। इसके बाद उन्होंने कश्मीर और बाद में उत्तर पूर्व में नियंत्रण रेखा पर एक बटालियन की कमान भी संभाली है।
अब यहाँ देखिए, यह पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है कि चंडी प्रसाद मोहंती किसका स्थान ले रहे हैं? तो वह स्थान ले रहे हैं पूर्व सेना उप प्रमुख सतिंदर कुमार सैनी का। किसका स्थान ले रहे हैं? तो सतिंदर कुमार सैनी का स्थान वह ले रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस मंत्रालय ने हाल ही में समुद्री कछुआ प्रजाति के संरक्षण के लिए एक राष्ट्रीय कार्य योजना शुरू की है? तो देखिए, यह कार्य योजना जो है वह शुरू किया गया है पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा। किसके द्वारा किया गया है? पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा किया गया है। पर्यावरण मंत्रालय की स्थापना कब हुई? तो देखिए, पर्यावरण मंत्रालय की स्थापना हुई थी 1985 में। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है नई दिल्ली। और वर्तमान में पर्यावरण मंत्रालय के मंत्री कौन हैं? तो प्रकाश जावड़ेकर हैं। ये हैं प्रकाश जावड़ेकर, ये वर्तमान में पर्यावरण मंत्रालय के मंत्री हैं। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने हाल ही में समुद्री कछुआ प्रजाति के संरक्षण के लिए एक राष्ट्रीय कार्य योजना शुरू की है। यह राष्ट्रीय कार्य योजना समुद्री मेगाफोन एस्ट्रेंडिंग दिशा निर्देश और राष्ट्रीय समुद्री कछुआ एक्शन प्लान शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में 180 देशों के बीच भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो देखिए 180 देशों के बीच भारत रहा है छियासीवें स्थान पे। 2019 में भारत किस स्थान पे था? तो 80वें स्थान पे था। यह छह पायदान नीचे खिसक गया है, ठीक है, यह ध्यान रखिए। और 2020 में भारत का सीपीआई स्कोर क्या था? तो देखिए 2020 में भारत का सीपीआई स्कोर जो है वह 40 था। क्या था? 40 था। भारत जो है वह किसके किसके साथ? तो बुर्किन के साथ, मोरक्को के साथ, पूर्वी तिमोर के साथ, त्रिनिदाद के साथ, टोबैगो और तुर्की के साथ अपना स्थान साझा करता है। क्या करता है? अपना स्थान इन सभी देशों के साथ साझा करता है। तो देखिए भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 180 देशों में फर्स्ट पोजीशन पे कौन सा देश है? तो देखिए फर्स्ट पोजीशन पे है आपका न्यूजीलैंड और डेनमार्क। कौन सा देश है? न्यूजीलैंड और डेनमार्क। और लास्ट पोजीशन पे कौन है? तो देखिए लास्ट पोजीशन पे आ जाता है आपका सोमालिया। कौन सा देश है? सोमालिया और दक्षिण सूडान, ये हैं लास्ट पोजीशन पे, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को मिस ना करें, वीडियो को लास्ट तक पूरा देखें। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें यहाँ।
हाल ही में जारी 2020 के भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में 180 देशों के बीच भारत छियासीवें स्थान पर रहा है, जबकि न्यूजीलैंड और डेनमार्क पहले स्थान पर रहे हैं। और लास्ट पोजीशन पे कौन है, सबसे निचले स्थान पे कौन सा देश है? तो देखिए मैंने आपको भी बताया है, सोमालिया और दक्षिण सूडान जो है यह सबसे लास्ट पोजीशन पे है। यह आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत का केंद्रीय बजट 2021-22 संसद सत्र किस तारीख तक चलेगा? तो देखिए यह संसद सत्र जो है वह चलेगा 8 अप्रैल तक। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। कब तक चलेगा? 8 अप्रैल तक चलेगा। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, तो भारत सरकार के केंद्रीय बजट 2021-22 के लिए इस साल संसद का बजट सत्र 29 जनवरी से शुरू हो गया है और यह सत्र 8 अप्रैल 2021 तक चलेगा। इस बजट सत्र के दो चरण होंगे। केंद्रीय बजट 2021-22 का पहला चरण 29 जनवरी को शुरू हो गया है, जो कि 15 फरवरी तक चलेगा, जबकि इसका दूसरा चरण 8 मार्च से शुरू होकर 8 अप्रैल तक चलेगा। तो देखिए पहला चरण जो है वह कब से शुरू हो गया है? 29 जनवरी से शुरू हो गया है और कब तक चलेगा? तो वह चलेगा 15 फरवरी। और दूसरा चरण 8 मार्च से शुरू होगा और 8 अप्रैल तक चलेगा, पूरे एक महीना। 16 फरवरी से 7 मार्च 2021 तक संसद के बजट सत्र का ब्रेक रहेगा। कब से कब तक? 16 फरवरी से लेकर के 7 मार्च तक। पिछले वर्ष कोरोना की वजह से बजट पेश नहीं किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का केंद्रीय बजट 2021-22 पहली बार किस रूप में पेश किया गया? तो देखिए पहली बार यह बजट पेश किया गया है सॉफ्ट कॉपी में। किस रूप में पेश किया गया है? सॉफ्ट कॉपी में पेश किया गया है। बजट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हम नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से जानेंगे। नेक्स्ट वीडियो में बजट 2021-22 से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बताए जाएंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। तो वीडियो मिस ना करें, वीडियो को पूरा देखें। तो आज का ये Current Affairs यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य सूचित करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो करें। मिलते हैं नए दिन नए प्रश्नों के साथ। आप सभी का धन्यवाद। Have a good day.